ह्यूमन स्किन जो होती है वो 42 से 44 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर जो होता है उसको तो टॉलरेट कर लेती है, लेकिन उससे ऊपर टेम्परेचर जैसे 45 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर हो तो उस पर इसमें सीवियर टिश्यू इंजरी जो है या टिश्यू डिस्ट्रक्शन वो होना प्रारंभ हो जाता है और उसी को burn कहते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम burn क्या होता है, burn जो है उसके कॉज या type कितने हैं, साथ ही burn जो है उसकी pathophysiology, burn के साइन एंड सिम्टम और burn का management जो है उसके बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे तो सबसे पहले हम बात करेंगे burn की डेफिनेशन। तो burn क्या है? तो a burn is an injury to the skin और other organic tissue caused by heat और ड्यू टू रेडिएशन, इलेक्ट्रिसिटी और कॉन्टेक्ट विद द केमिकल। तो burn जो होता है वो क्या होता है? स्किन या स्किन के विभिन्न स्तर या फिर स्किन के नीचे जो ऑर्गेनिक टिश्यू जो है उसके अंदर डिस्ट्रक्शन हो जाना या, या इंजुरी होना, और ये इंजुरी हीट के कारण से या फिर रेडिएशन, इलेक्ट्रिसिटी या किसी केमिकल जो है उसके कांटेक्ट में आने के कारण से होती है। हम कह सकते हैं हीट या रेडिएशन या इलेक्ट्रिसिटी या फिर किसी केमिकल के कांटेक्ट में आने के कारण से स्किन या स्किन के विभिन्न स्तर जो होते हैं लेयर, उसमें डिस्ट्रक्शन होना, उनकी इंजुरी होना ही burn है। अब हम बात करेंगे burn जो है उसके type की या उसके क्लासिफिकेशन की। तो burn जो है उसमें एक तो उसके जो कारण, मतलब burn किस कारण से हो रहा है उसके आधार पर type दिए गए हैं। इसमें सबसे पहला तो थर्मल burn होता है। थर्मल burn जो होता है वो डायरेक्ट हीट इंजुरी होती है, मतलब हीट जो है उसके डायरेक्ट कांटेक्ट में आने के कारण से टिश्यू जो है उसमें डिस्ट्रक्शन होना, जो कि एक तो फ्लेम के कारण से होता है, मतलब डायरेक्ट फ्लेम जो है या आग उसके संपर्क में आ जाए। एक हॉट स्टीम जो है उसके कारण से इंजुरी होना, हॉट स्टीम जो है उसके कांटेक्ट में कारण से इंजुरी होती है उसको स्केल्ड कहा जाता है। एक हॉट वाटर या ऑयल जो है बॉइलिंग ऑयल उसके कांटेक्ट में कारण से, या फिर एक ड्राई हीट जो है मतलब कोई गर्म वस्तु जो है उसके कांटेक्ट में आ जाता है, व्यक्ति छू जाता है और जल जाता है, तो एक तो ये कारण हो जाएगा। दूसरा जो होता है burn का type वो होता है केमिकल burn. कोई केमिकल जो है जैसे एसिड अटैक जो होता है, एसिड या एल्केलाइन जो है, जैसा कि हम सुनने में आता है एसिड अटैक, तो इसके कारण से जो इंजुरी जो होती है वो केमिकल burn के अंतर्गत आती है। तीसरा इसका जो type होता है वो होता है इलेक्ट्रिक burn. इलेक्ट्रिक burn जो होता है वो इलेक्ट्रिसिटी जो है उसके कांटेक्ट में आने के कारण से, जैसे हाई वोल्टेज के कारण से या फिर आकाशीय बिजली जो है उसके कांटेक्ट में आने के कारण से जो जलना होता है वो इलेक्ट्रिक burn के अंतर्गत आएगा। चौथा होता है रेडिएशन burn. रेडिएशन के संपर्क में आने के कारण से यदि स्किन डैमेज होती है तो वो रेडिएशन burn है, जैसा कि यूवी रेज जो होती है, अल्ट्रावायलेट रेज उसके कारण से, या रेडियो एक्टिव रेज जो होती है उसके संपर्क में आने के कारण से। एक सन burn जो है वो भी रेडिएशन burn के अंतर्गत आता है। पांचवा जो है वो होता है इनहेलेशन burn, मतलब कोई स्टीम या फिर स्मोक जो है उसका इनहेलेशन कर लेता है और उसके कारण से म्यूकस मेम्ब्रेन या लंग्स के टिश्यू डैमेज होते हैं, जल जाते हैं, तो वो सब इनहेलेशन burn के अंतर्गत आता है। तो ये थे कारण जो है उसके आधार पर type.
दूसरा जो type होता है वो है burn की डेप्थ के आधार पर, मतलब स्किन जो है उसकी जो थिकनेस जो है वो कितनी इन्वॉल्व हो रही है उसके आधार पर burn के type. तो इसमें जो type दिए गए हैं वो होता है एक तो first degree burn. First degree burn जो होता है वो लोकलाइज्ड एंड एपिडर्मिस डैमेज होती है, मतलब इसके अंदर क्या होता है कि एपिडर्मिस जो है वो इन्वॉल्व होती है और वही डैमेज होती है। इसमें एपिडर्मिस जो होती है वो पिंक और रेड कलर की स्किन हो जाती है, साथ ही साथ वहाँ पर पेन जो होता है वो होता है, ब्लिस्टर जो है उसका फॉर्मेशन नहीं होता है, मतलब फफोले जो है वो नहीं बनते हैं। और इस प्रकार की जो burn होती है उसके हीलिंग में तीन से सात दिन का समय लगता है। इसका जो एग्जाम्पल अपन देखें तो सन burn जो है वो है, या फिर माइनर स्केल्ड या जैसे किचन के अंदर काम करते समय किसी भाप के संपर्क में आने के कारण से जलना जो होता है वो इसी के अंतर्गत आएगा फर्स्ट डिग्री के अंदर। दूसरा जो होता है वो होता है second degree burn. Second degree burn जो होती है उसमें एपिडर्मिस और डर्मिस जो है वो इन्वॉल्व होती है, मतलब इसमें एपिडर्मिस और के साथ साथ डर्मिस जो है वो भी प्रभावित हो जाती है, उस वो भी थोड़ी डैमेज हो जाती है। इसके अंदर पेन जो होता है वो बहुत ज़्यादा होता है, लगातार होता रहता है। इसमें ब्लिस्टर जो है उसका फॉर्मेशन होता है, मतलब स्किन के ऊपर फफोले जो है वो बन जाते हैं। फफोले जो होते हैं वो फ्लूइड या पानी से भरे हुए रहते हैं, इसको ही ब्लिस्टर कहा जाता है। साथ ही ब्लिस्टर के आसपास एडिमा जो है या स्वेलिंग वो भी मिलती है और स्किन जो है वो एरिथमेटस हो जाती है, मतलब लाल कलर की हो जाती है। इसके अलावा विपिंग एपिडर्मिस होता है, मतलब एपिडर्मिस जो है वहाँ से रिसाव होता है, ब्लिस्टर जो होता है वो फूट जाता है और वहाँ से प्लाज्मा जो होता है वो लगातार निकलता रहता है और वो स्किन जो होती है वो गीली गीली हो जाती है, उसको विपिंग एपिडर्मिस कहा जाता है। इनको ठीक होने में हीलिंग में लगभग दो से तीन वीक का समय लगता है। तीसरा जो होता है वो होता है third degree burn. Third degree burn जो होता है इसके अंदर एपिडर्मिस डर्मिस तो इन्वॉल्व होती है, साथ ही साथ सबक्यूटेनियस टिश्यू जो होता है वो भी इसमें इन्वॉल्व हो जाता है। साथ ही इसके अंदर सीबेसियस ग्लैंड जो है और हेयर फॉलिकल वो भी इन्वॉल्व होते हैं। इसके अंदर स्किन जो है उसके ऊपर वाइट कलर के या डार्क ब्राउन कलर के रीजन बन जाते हैं। कभी कभी इसके अंदर सेंसेशन जो है वो लॉस हो सकता है। सेंसेशन लॉस जो है वो नर्व जो होती है उसमें इंजरी होने के कारण से होता है और उसके कारण से पेन जो है उसकी संभावना भी कभी कभी कम होती है। इसको हीलिंग में कुछ सप्ताह से लगा कुछ मंथ लग सकते हैं। इसमें स्किन ग्राफ्टिंग जो है उसकी आवश्यकता भी पड़ सकती है। चौथा जो है वो है fourth degree burn. Fourth degree burn के अंदर इन्वॉल्व मसल्स एंड बोन, मतलब इसमें एपिडर्मिस डर्मिस के साथ साथ मसल्स और बोन जो है वो भी इन्वॉल्व होती है। इसमें डार्क ब्लैक एरिया बन जाता है, मतलब काले कलर का एक एरिया बन जाता है। एडिमा जो होता है वो इसमें एब्सेंट रहता है, मतलब किसी प्रकार की कोई स्वेलिंग नहीं होती है, एडिमा नहीं रहता है। साथ ही पेन जो है वो भी एब्सेंट रहता है, पेन भी इसमें नहीं होता है। पेन नहीं होने का कारण नर्व जो होती है उसका डैमेज होना है, नर्व जो होती है वो डैमेज हो जाती है और उसी कारण से पेन जो है उसके सेंसेशन नहीं होते। इसमें स्किन ग्राफ्टिंग जो है उसकी आवश्यकता पड़ती है, मतलब ये हील नहीं होता है बिना स्किन ग्राफ्टिंग के। तो हील होने में कुछ मंथ जो है वो लग सकते हैं।
अब पढ़ेंगे burn की pathophysiology. तो burn के कारण से क्या होगा, टिश्यू जो होगा वो डैमेज होगा, और टिश्यू डैमेज होने के कारण से क्या होगा, वहाँ पर रिलीज वेसो एक्टिव पेप्टाइड, मतलब वेसो एक्टिव पेप्टाइड जो होते हैं वो रिलीज होंगे, जैसा कि इन्फ्लामेशन जो होता है उसके दौरान रिलीज होते हैं, क्योंकि burn इंजुरी होने के कारण से टिश्यू डैमेज होगा और टिश्यू डैमेज होने के कारण से वहाँ पर इन्फ्लामेटरी रिस्पॉन्स होंगे, और इन्फ्लामेटरी रिस्पॉन्स होने के कारण से वहाँ पर वेसो एक्टिव पेप्टाइड जैसे कि हिस्टामिन है, प्रोस्टाग्लैंडिन है, ये रिलीज होंगे। ये वेसो एक्टिव पेप्टाइड जो होते हैं वो क्या करेंगे, वहाँ की जो कैपिलरी परमिएबिलिटी जो है उसको बढ़ा देंगे, और कैपिलरी परमिएबिलिटी बढ़ने के कारण से वहाँ पर क्या होगा, फ्लूइड जो है उसका लीकेज होगा, मतलब फ्लूइड का एक्स्ट्रावेसेशन होगा, फ्लूइड जो है वो कैपिलरी से बाहर निकलेगा और burn साइट जो है वहाँ पर पहुँचेगा। फ्लूइड burn साइट पर पहुँचने का जो कारण होता है वो होता है हीट, एकदम से टेम्परेचर जो होता है वो बढ़ जाता है। टेम्परेचर को कम करने के लिए वहाँ पर वाटर आएगा, वो वाटर जो होता है वो क्या करेगा, टेम्परेचर जो है उसको कम करने की कोशिश करेगा। एक्स्ट्रावेसेशन होने के कारण से कैपिलरीज जो या ब्लड वेसल्स से तो फ्लूइड निकल जाएगा, लेकिन उसके कारण से ब्लड वेसल्स जो है उसके अंदर फ्लूइड की कमी हो जाएगी। मतलब एक तरह से बॉडी जो है उसके अंदर फ्लूइड की कमी होगी, बॉडी से फ्लूइड का लॉस होगा। जब बॉडी से फ्लूइड का लॉस होगा तो उसके कारण से क्या होगा, बॉडी के अंदर फ्लूइड की कमी होगी, जिसको हम हाइपोवोलेमिया कहते हैं। हाइपोवोलेमिया की कंडीशन होने पर कार्डियक आउटपुट जो है वो कम हो जाएगा, मतलब हार्ट जो है उससे ब्लड पंप भी कम होगा। जैसे ही कार्डियक आउटपुट कम होगा क्या होगा, मायोकार्डियम जो होती है, मतलब हार्ट की जो मायोकार्डियम मसल्स होती है उसको भी ब्लड कम मिलेगा। मायोकार्डियम को ब्लड कम मिलने के कारण से मायोकार्डियम जो है वो भी काम करना कम कर देगी और उसके कारण से हार्ट फेलियर हो जाएगा। साथ ही साथ रेस्पिरेटरी जो है उसमें भी इनसफिशिएंसी होगी, मतलब रेस्पिरेटरी मतलब लंग्स जो है उसको भी ब्लड कम जाएगा। जब लंग्स को ब्लड कम जाएगा तो रेस्पिरेटरी फेलियर भी हो जाएगा। इसके साथ ही किडनी जो है उसको भी ब्लड फ्लो कम होगा, इसके कारण से क्या होगा, किडनी भी काम करना कम कर देगी और रीनल फेलियर होगा। इस तरह से heart failure, respiratory failure, renal failure होगा, मतलब मल्टी ऑर्गन फेलियर होगा। और मल्टी ऑर्गन फेलियर जो है ये होने के कारण से पेशेंट जो है उसकी डेथ भी हो सकती है। अब हम पढ़ेंगे burn पेशेंट जो इसके साइन एंड सिम्टम की। तो burn पेशेंट जो है उसके साइन एंड सिम्टम डिपेंड करते हैं burn इंजुरी पर कि burn इंजुरी कितनी हुई है। burn इंजुरी के अंदर हमने type में देखा था first degree, second degree, third degree और फोर्थ डिग्री। तो उसमें टिश्यू डैमेज कितना हुआ है उसी के ऊपर साइन एंड सिम्टम जो है वो डिपेंड करते हैं। कॉमन साइन एंड सिम्टम जो दिखाई देते हैं वो होता है, एक तो पेन होता है, burn के कारण से टिश्यू डैमेज होगा और टिश्यू डैमेज होकर जनरली पेन बॉडी के अंदर होगा ही। इसके साथ ही स्वेलिंग होती है, स्वेलिंग के साथ ही ब्लिस्टर जो है उसका फॉर्मेशन हो जाए, मतलब फ्लूइड से भरे हुए फफोले बन जाएंगे। स्किन जो है उसके अंदर रेडनेस हो जाती है, स्किन जो है उसके अंदर वीपिंग स्किन होती है, मतलब स्किन जो है वहाँ से रिसाव होता है। बॉडी के अंदर फ्लूइड एंड इलेक्ट्रोलाइट जो है वो इम्बैलेंस हो जाएगा, फ्लूइड का लॉस होगा, एक तरह से हाइपोवोलेमिया की कंडीशन हो जाएगी। जैसे हाइपोवोलेमिया की कंडीशन होगी, हार्ट के ऊपर वर्कलोड बढ़ेगा और उसके कारण से हार्ट रेट जो है वो बढ़ जाएगी। टैकीकार्डिया के कारण से क्या होगा कि लंग्स जो है उसको ब्लड फ्लो ज़्यादा होगा और उसके कारण से रेस्पिरेशन रेट जो है वो भी इंक्रीज होगी और टेकिपनिया हो जाएगा। इसका ब्रेन जो है उसको भी ब्लड फ्लो कम हो सकता है या स्मोक जो उसकी इनहेलेशन हो सकता है, उसके कारण से अल्टर लेवल ऑफ कॉन्शियसनेस होगा, मतलब अनकॉन्शियसनेस जो है उसकी कंडीशन हो सकती है। ये कुछ कॉमन साइन एंड सिम्टम जो है वो burn पेशेंट में दिखाई देंगे। अब बात करें burn जो है उसका assessment करना, मतलब burn इंजरी जो है वो कितनी हुई है, साइज जो है उसका assessment करना। तो burn जो है उसका assessment के लिए एक रूल्स जो है वो काम में लिया जाता है, जिसको rule of nine एस कहा जाता है, और उसी के द्वारा burn जो है उसकी साइज़ का अनुमान लगाया जाता है। rule of nine एस जो होता है उसमें क्या होता है कि पूरी बॉडी जो है उसको एनाटॉमिकल भागों में डिवाइड कर दिया जाता है और उसको कुछ नंबर जो है या परसेंटेज वो दे दिए जाते हैं। उसी के आधार पर भी burn जो है उसका कैलकुलेशन किया जाता है। इसमें हेड और नेक जो होती है उसके लिए नाइन परसेंट जो है वो डिसाइड किया जाता है। नाइन परसेंट में फोर पॉइंट फाइव तो एंटीरियर होता है, मतलब फ्रंट होता है, फोर पॉइंट फाइव जो होता है वो पोस्टीरियर होता है, बैक होता है। इसके अलावा चेस्ट जो होता है वो एटीन होता है, इस पर फ्रंट नाइन परसेंट होता है और बैक जो होती है वो नाइन परसेंट होता है। ठीक वैसे ही एब्डोमेन जो होता है वो भी एटीन होता है, जिसमें नाइन तो फ्रंट होता है और नाइन बैक होता है। आर्म जो होती है वो एटीन होता है, वन आर्म नाइन परसेंट की होती है, सेकंड आर्म जो होती है वो नाइन परसेंट की। इस तरह से टोटल आर्म एटीन परसेंट होता है। लेग जो होते हैं वो थर्टी सिक्स होते हैं, दो लेग होते हैं, वन लेग एटीन का होता है जिसमें नाइन तो थाई होती है और नाइन जो होता है वो लेग होता है। इस तरह से थर्टी सिक्स जो है वो लेग्स या लेग के लिए होता है। पेरिनियम जो होता है वो वन परसेंट होता है। इस तरह से टोटल हंड्रेड परसेंट होता है। अब जितना भाग burn पेशेंट का जला उसके हिसाब से उसका कैलकुलेशन किया जाता है और परसेंटेज के अंदर burn जो है उसको निकाला जाता है। अब हम पढ़ेंगे management of burn. Burn का management कैसे करेंगे? तो burn का management डिपेंड करता है परसेंटेज ऑफ burn, मतलब burn का परसेंटेज कितना है जिसको कि rule of nine एस जो है उससे निकाला जाता है, और दूसरा degree of burn, मतलब burn जो है उसमें इंजरी कितनी हुई है। तो सीवियरिटी के आधार पर उसका management डिपेंड करता है। इसमें एक तो फर्स्ट एड management होता है जिसको इमरजेंसी फेज के अंदर management कहते हैं। इसमें सबसे पहला काम तो stop the burning process, keep patient away from the source. सबसे पहला काम तो बर्निंग प्रोसेस जो है उसको स्टॉप करना है, पेशेंट जो है उसको जो burn का सोर्स है उससे उसको दूर ले जाना है। Second, maintain airway breathing circulation, मतलब एबीसी, पेशेंट जो है उसके एयरवे को मेंटेन करना है, उसके एयरवे को देख लेना है, उसके अंदर सिक्रेशन तो नहीं है, यदि सिक्रेशन जो है तो उसको हटा देना है ताकि उसका एयरवे क्लियर हो जाए। सेकंड, हमें ब्रीथिंग जो है उसको असेस करना है, पेशेंट ब्रीथ कर पा रहा है कि नहीं कर पा रहा है। थर्ड, उसका सर्कुलेशन जो है वो चेक कर लेना है, हार्ट रेट कितनी है वो चेक कर लेना है। अगला, cover the patient to prevent infection. Patient जो है उसको कवर करके रखना है क्योंकि burn इंजरी होने के कारण से ओपन वुंड होगा और स्किन का लॉस हो जाएगा। ओपन वुंड होने के कारण से उसको इन्फेक्शन की संभावना बहुत ज़्यादा हो जाएगी। अगला, cool the area with tap water for ten minute.
जहाँ भी जलना हुआ है वहाँ पर 10 मिनट के लिए टैप वाटर उस पर पानी जो है वो डालते रहना है ताकि वो एरिया जो है वो ठंडा हो जाए। Do not apply cold water in chemical burn. Chemical burn जो है उसके अंदर कोल्ड वाटर को अप्लाई नहीं करना है, क्योंकि केमिकल burn के अंदर कोल्ड वाटर के कारण से वो केमिकल जो होगा वो फैल जाएगा और फैलने के कारण से और ज़्यादा स्किन जो है उसको डैमेज कर सकता है। नेक्स्ट burn इंजुरी जो है उसको असेस करना है। burn इंजुरी जो है वो असेस कर लेना कितना परसेंटेज burn है और डेप्थ कितना है, मतलब कितने डिग्री का burn हुआ है। Remove ornament and watch. Patient ने यदि कोई ऑर्नामेंट पहन रखे हैं, वॉच है, तो उसको रिमूव कर देना है, क्योंकि burn के बाद उसको एडिमा हो सकता है और एडिमा के कारण से ये ऑर्नामेंट वॉच के कारण से प्रॉब्लम हो सकती है। Send patient to the hospital. Patient जो है उसको तुरंत ही क्या करना है, हॉस्पिटल जो है वो भेजना है। तो ये तो इमरजेंसी फेज का management हो जाएगा। दूसरा जो है इसमें एक्यूट फेज होता है या हॉस्पिटल के अंदर होती है। पेशेंट जैसे हॉस्पिटल के अंदर रिसीव होता है, सबसे पहला काम तो burn जो है उससे रिलेटेड जो भी इंजुरी हुई ट्रॉमा है उसको असेस करना है, मतलब burn इंजुरी कितनी है, कितने डिग्री का burn है। Reassess ABC airway breathing circulation जो है उसको रीअसेस करना है। पेशेंट के हेड एंड जो होता है उसको एलिवेटेड करके रखना है। स्टार्ट ओ टू एडमिनिस्ट्रेशन, यदि ऑक्सीजन जो है उसकी आवश्यकता पड़ती है उसको उसको स्टार्ट कर देना है। वाइटल साइन जो है उसको असेस करना है। फिर start IV line, IV line जो है वो स्टार्ट कर देनी है। Place Foley's catheter, Foley's catheter जो है वो लगा देना है ताकि ब्लैडर जो है उसको खाली कर सके। Insert NG tube, nasogastric tube जो है वो इंसर्ट कर देनी है। तो ये एक्यूट फेज के अंदर management रहेगा। फिर अगला जो है फ्लूइड रिप्लेसमेंट थेरेपी। तो burn जो है उसके अंदर सीवियर इंजुरी होती है, उसके कारण से डिहाइड्रेशन की कंडीशन होती है और हाइपोवोलीमिया होता है और उसी के कारण से burn पेशेंट की डेथ होती है। तो इसके अंदर फ्लूइड और इलेक्ट्रोलाइट बैलेंस जो है वो मेंटेन करना बहुत ही आवश्यक होता है। फ्लूइड जो होता है वो burn की साइज और पेशेंट का जो वेट है उसके अकॉर्डिंग दिया जाता है। इसके अंदर स्टार्ट में रिंगर लैक्टेट जो है वो देना है। डेक्सट्रोज जो होता है वो बिल्कुल ही अवॉइड किया जाता है क्योंकि डेक्सट्रोज जो होता है उसके कारण से हाइपरग्लाइसीमिया की कंडीशन हो सकती है। burn इंजुरी के अंदर जनरली क्या होता है कि बॉडी जो होती है वो ग्लूकोज को रिलीज करती है और उसके कारण से बॉडी के अंदर ग्लूकोज लेवल पहले से ही हाई हो जाता है। यदि डेक्सट्रोज दिया जाएगा तो और ज़्यादा हाइपरग्लाइसीमिया की कंडीशन होगी। इसलिए फर्स्ट 24 आवर जो है वो burn पेशेंट को रिंगर लैक्टेट जो होता है वही दिया जाता है। इसको देने का एक फार्मूला होता है जिसको पॉकलैंड फार्मूला जो है उसके द्वारा दिया जाता है। पॉकलैंड फार्मूला में क्या होता है कि फोर एम एल रिंगर लैक्टेट होता है, उसको multiply by body weight multiply by percentage of T B S A, मतलब टोटल burn सरफेस एरिया। तो इसके हिसाब से उसका कैलकुलेशन किया जाता है। जो भी फाइंड आउट होता है उसका 50% जो है वो तो फर्स्ट एट आवर के अंदर दिया जाता है और बचा हुआ जो 50% जो होता है वो अगले 16 घंटे के अंदर दिया जाता है।
नेक्स्ट 24 आवर जो होते हैं उसमें उसको कोलॉइड सॉल्यूशन दिया जाता है, साथ में डी फाइव जो होता है वो दिया जाता है। कोलॉइड सॉल्यूशन देने का जो फार्मूला होता है इसके अंदर वो होता है point five M L colloid solution into body weight into percentage of total burn surface area plus two thousand M L D five. इस हिसाब से इसका भी 50% जो होता है वो फर्स्ट एट आवर में दिया जाता है, रिमेनिंग जो होता है वो नेक्स्ट 16 घंटे के अंदर इसका दिया जाता है। एक फ्लूइड देने का एक और फार्मूला होता है जिसको मॉडिफाइड ब्रुक फार्मूला जो है वो कहा जाता है। इसमें two M L into body weight जो होता है वो के जी के अंदर into percentage of total burn surface area जो है वो होता है। इसका 50% जो है वो फर्स्ट एट आवर में और रिमेनिंग 50% जो होता है वो अगले 16 घंटे में दिया जाता है। तो ये था फ्लूइड रिप्लेसमेंट थेरेपी जो है burn पेशेंट की वो। अगला monitor intake output, Foley's catheter जो है वो प्लेस कर रखा था, तो हमें इंटेक आउटपुट जो है यूरिनरी आउटपुट कितना हो रहा है वो मेंटेन करना है ताकि उससे डिहाइड्रेशन जो है उसकी कंडीशन का पता चल सके। अगला पेन management होता है। पेन management के लिए एनाल्जेसिक जो होती है वो दी जाती है ताकि पेन जो है वो कम हो। नेक्स्ट management वुंड केयर होता है। वुंड केयर के अंदर 30 मिनट तक जो वुंड जो होता है उसकी शॉवरिंग करनी है, मतलब नॉर्मल सलाइन जो है उससे वुंड को धोना है ताकि जो डेड सेल जो होती है या क्लोथ चिपके हुए है वो वहाँ से हट जाए। उसके बाद सिल्वर सल्फा डायाजाइन जो होती है उसकी ड्रेसिंग अप्लाई करनी है। ड्रेसिंग जो होती है वो उसमें ओपन ड्रेसिंग की जाती है, मतलब इसमें खुला रखा जाता है, इसको कवर नहीं किया जाता। नेक्स्ट न्यूट्रिशनल सपोर्ट जो है वो देना है। पेशेंट जो है उसको हाई प्रोटीन और हाई कैलोरी डाइट जो है वो दी जाती है। इन्फेक्शन कंट्रोल करना है, पेशेंट जो है उसको कवर करके रखना है। साथ ही एसेप्टिक और बैरियर nursing जो है उसका हमें ध्यान रखना है ताकि पेशेंट जो है उसको इन्फेक्शन नहीं हो, क्योंकि ज़्यादातर burn पेशेंट जो है उसकी डेथ सेप्टिसीमिया जो है उसके कारण से होती है। सेप्टिसीमिया मतलब ब्लड के अंदर इन्फेक्शन की स्थिति होती है। नेक्स्ट फिजिकल थेरेपी जो है वो प्रोवाइड करानी है ताकि उसके अंदर burn के कारण से जो complication है वो नहीं है। इसमें एक तो पैसिव एक्सरसाइज जो है या स्प्लिटिंग है, एम्बुलेशन जो है वो करवाना है। management रिहेबिलिटेशन होता है, पेशेंट जो है उसको एनकरेज करना है ताकि फिजिकली मेंटली वो लाइफ जो है वो अपनी जी सके। स्किन ग्राफ्टिंग जो है, यदि थर्ड डिग्री और फोर्थ डिग्री burn है तो उसमें स्किन ग्राफ्टिंग की आवश्यकता होती है। स्किन ग्राफ्टिंग जो होती है वो ज़्यादातर burn जो है उसके पाँचवें दिन से लगाकर इक्कीसवें दिन के बीच में की जाती है। ये डिपेंड करता है burn जो है वो कौन से डिग्री का है, सीवियरिटी कितनी है। स्टूडेंट burn पेशेंट जो है उसका management. अब बात करेंगे burn जो है उसके complication की, कि burn के कारण से क्या-क्या complication हो सकते हैं। तो सबसे पहला complication होता है वो कॉन्ट्रैक्चर या deformity, disorganised over formation of compact collagen cause hypertrophic scar leading contracture. मतलब क्या होता है कि burn injury होने के कारण से कोलेजन फाइबर जो होते हैं उसका डिसऑर्गेनाइजेशन हो जाता है, मतलब सही तरह से कोलेजन फाइबर का फॉर्मेशन नहीं हो पाता। कोलेजन फाइबर जो है उसके डिसऑर्गेनाइजेशन के कारण से हाइपरट्रॉफिक स्कार बन जाते हैं, उसके कारण से कॉन्ट्रैक्चर जो है वो हो सकता है। कॉन्ट्रैक्चर के कारण से जॉइंट जो है उसकी मूवमेंट जो होती है वो रिड्यूस हो सकती है।
या फिर मसल जो है उसके अंदर स्टिफनेस आ सकती है। इसके अलावा डिसफिगरमेंट हो सकता है, मतलब ऑर्गन जो है या बॉडी पार्ट जो है उसका फिगर जो है उसके अंदर डिस्टर्बेंस हो सकता है। दूसरा जो complication होता है वो होता है एक्यूट टॉक्सीमिया। एक्यूट टॉक्सीमिया जो होता है वो ज़्यादातर burn पेशेंट के कारण से क्या होता है कि अंदर टॉक्सिक जो है कार्बन डाइऑक्साइड पॉइजनिंग वो हो सकती है और टॉक्सिक सब्सटेंस जो होते हैं वो बढ़ सकते हैं और उसके कारण से एक्यूट टॉक्सीमिया हो सकता है। इस कंडीशन के अंदर पेशेंट को इरिटेशन होता है, नोजिया होता है, वोमिटिंग होती है, अनकॉन्शियसनेस होता है, टेकिकार्डिया होता है, टेकिपनिया होता है। ये साइन अगर मिलते हैं तो इसका मतलब पेशेंट को एक्यूट टॉक्सीमिया हो रहा है, complication में जा रहा है। अगला होता है सेप्टिसीमिया की complication होता है। सेप्टिसीमिया बॉडी के अंदर इन्फेक्शन की स्थिति होती है, ब्लड के अंदर इन्फेक्शन को सेप्टिसीमिया कहा जाता है। सेप्टिसीमिया के अंदर बॉडी टेम्परेचर जो होगा वो बढ़ जाएगा, पेशेंट को फीवर आएगा। यदि पेशेंट को फीवर आ रहा है मतलब उसको इन्फेक्शन है, तुरंत ही डॉक्टर को इन्फॉर्म करना है। एक एक्सटेंसिव लोकल एडिमा, पूरी बॉडी के अंदर बहुत ज़्यादा एडिमा हो सकता है। एक complication मेटाबॉलिक चेंजेस हो सकते हैं। मेटाबॉलिक चेंजेस के अंदर मेटाबॉलिक एसिडोसिस और मेटाबॉलिक एल्कलोसिस जो है कंडीशन, वो कंडीशन हो सकती है। ज़्यादातर मेटाबॉलिक एसिडोसिस की कंडीशन होती है जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड जो है उसकी मात्रा ब्लड के अंदर बढ़ सकती है। एक पल्मोनरी एम्बोलिज्म या पल्मोनरी एडिमा जो है उसकी भी संभावना होती है। एक न्यूमोनिया जो है वो भी हो सकता है। स्मोक इनहेलेशन हो सकता है। स्मोक इनहेलेशन के कारण से लंग्स टिश्यू जो है उसमें डैमेज हो सकते हैं और उसके कारण से वहाँ पर न्यूमोनिया की स्थिति हो सकती है। एक एनीमिया जो है वो हो सकता है। burn इंजरी के अंदर ब्लड जो है उसका लॉस होता है और ब्लड लॉस के कारण से ब्लड की कमी हो सकती है, उससे एनीमिया की स्थिति उत्पन्न हो सकती है। एक जॉन्डिस जो है वो भी हो सकता है। जनरली स्किन जो होती है वो क्या करती है, बिलीरुबिन को कन्वर्ट करने का काम करती है। स्किन डैमेज होने पर बिलीरुबिन कन्वर्ट नहीं होगा, उसके कारण से बिलीरुबिन का लेवल बढ़ेगा और जॉन्डिस जो है उसकी स्थिति उत्पन्न हो सकती है। एक रीनल फेलियर जो है वो भी complication हो सकता है सीवियर burn की कंडीशन के अंदर। रीनल फेलियर हाइपोवोलेमिया के कारण से ब्लड फ्लो किडनी को कम होगा और उसके कारण से भी रीनल फेलियर हो सकता है। तो ये था burn जो है उसके complication. Burn पेशेंट जो है उसका nursing care plan हम अगले वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। नर्सिंग से रिलेटेड और टॉपिक देखने के लिए चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.